आज के दौर में बड़ी तेजी से लोगों में मुबाइल फोन इस्तमाल करने का क्रेज बढ़ता जा रहा है। लोग आरामदायक जीवन के लिए मुबाइल फोन पर पूरी तरहां से निर्फर हो गए हैं। बेशक इस से जीवन के कई काम आसान हो रहे हैं लेकिन ये आपको बीमार बना रहा है और आपका मुटापा भी बढ़ा रहा है। ऐसा एक स्टडी में सामने आया है। देश में मुटापे की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्त विशेशक्यू का भी मानना है कि मुटापा बढ़ना कई तरह की बिमारियों को जन्म देता है। पिछले कुछ सालों में लोग अपनी डाइट और एक्सेसाइस की जर्ये मुटापे को अपने से दूर रखने की कोशिश करती रही हैं। लेकिन ऑफिस लाइफ वाले शेचूर में अक्सर लोग अपने लिए वक्त नहीं निकाल पाते और मुटापे के शिकार हो जाते हैं। लेकिन इस बिजी लाइफ में लोग अपना मुबाइल फोन खुद से दूर कभी नहीं होने देती। और एक स्टडी से पता चलता है कि मुटापा बढ़ने का एक कारण मुबाइल का ज्यादा इस्तमाल भी हो सकता है। कैलिफोनिया की सिमोन बॉलिवर्ड उनिवर्सिटी के हालिया शूत के मुटाबिक दिन भर में मुबाइल का पांच घंटे इस्तमाल करने पर मुटापा बढ़ने का खत्रा 43 फीसदी तक बढ़ जाता है। रिसर्च में इसका कारण मुबाइल में बिजी रहने के कारण फिजिकल एक्टिविटी ना करना और ज्यादा खाना शामिल है। काडिलोजी की कॉन्फरेंस में पेश्वी गई रिसर्च में बताया गया कि शोध में शामिल 25 प्रतिश्यत स्टूडेंट्स ओवरवेट थे। ये लोग फोन पर रोजाना पांच घंटे से जादा समय पिताते थे। जिसके चलते उनका वज़न लगातार बढ़ रहा था। यानि अगर मोटाफी से जाते हैं जुटी और रहना चाहते हैं फिट तो मुबायल से थोड़ी दूरी बनाना आपके लिए काफी फायदमन साबित हो सकता है।